नमस्कार, News24 देख रहे हैं आप। मैं हूं आशुकेश तिवारी, मेरे साथ है Sukesh Ranjan और आप News24 का खास कार्यक्रम देख रहे हैं। राजनीति की रेस बताएंगे सुकेश। आज बात करेंगे यूपीएससी को लेके। केंद्र सरकार ने जो lateralentry का एक स्कीम निकाला है जिसके जरिए डायरेक्ट भर्तियां हो सकती हैं यूपीएससी के विभिन्न पदों पे केंद्र सरकार के विभागों के अधीन, उस पे बवाल हो गया है। एक बार फिर से केंद्र सरकार आरक्षण और संविधान पे घिर गई है। rahul gandhi, मल्लिकार्जुन खड़गे, akhilesh yadav, तमाम इंडिया गठबंधन के जो नेता हैं वो स्कीम को लेके लगातार केंद्र सरकार पे हमला बोल रहे हैं। ऐसे में आज हम समझेंगे कि इसका जो पॉलिटिकली इंपैक्ट पड़ा है, क्योंकि हमने कल ही बात की थी यूपी, अ, शिक्षक भर्ती को लेके, उसमें आरक्षण को लेके, उसके घोटाले को लेके। इसके बाद से फिर से rahul gandhi से लेके akhilesh yadav ने आरक्षण के ऊपर आवाज़ उठा दी है, बोला है कि दलितों, ओबीसी, आदिवासियों का हक मारा जा रहा है इस lateralentry के जरिए। सर, ये स्कीम क्या है, क्या पहली बार आई है, इससे पहले भी क्या ऐसी स्कीम आ चुकी है और इतना ज़्यादा आक्रोश और फिर से केंद्र सरकार आरक्षण पर घिर रही है?
हाँ, इसके पॉलिटिकल एस्पेक्ट में जाते हैं, लेकिन आपने चूंकि पहले कहा कि क्या पहले भी ये स्कीम आई है, क्यों घिर गई है, गलती क्या है इसमें, कंट्रोवर्सी क्या है इसमें, तो पहले थोड़ा उसको समझा देना जरूरी है।
हम्म। जी।
ये lateralentry का जो इतिहास है वो बहुत पुराना है। हमारे देश में आप मनमोहन सिंह को ले लीजिए, प्रधानमंत्री हुए, lateralentry थी उनकी।
हम्म।
नंदन नीलेकनी, lateralentry थी उनकी। कुरियन, lateralentry थी उनकी।
lateralentry
सिक्सटीज में, लेट सिक्सटीज में मेरे ख्याल से पहली ऐसी lateralentry हुई थी।
ले
उस समय भी, और उसको थोड़ा समझने के लिए हमारे दर्शक समझें, कोई भी पद अगर मेरी जानकारी में शायद 45 दिन से ज्यादा अगर आप के लिए आपको अगर रखा जाता है तो आप गवर्न होते हो जो हमारी रिजर्वेशन की पॉलिसी है उससे।
हम्म।
सिक्सटीज में भी एससी को रिजर्वेशन तो था, लेकिन पद एक निकला था तो वो प्ले में नहीं आया।
हम्म।
अब ऐसा तो हो नहीं सकता कि एक व्यक्ति हो, आ, उसकी टांगें दलित की हो और भेजा जो है वो आ, किसी अगड़े जाति का हो, ओबीसी रिजर्वेशन उस समय था नहीं, तो उस समय ये प्ले में नहीं आया।
जी। हाँ। ओबीसी का जाति का नहीं था, हाँ।
उसके बाद मैंने आपको नाम बताए कि ऐसे कई बड़े नाम हैं और अगर प्रैक्टिकली देखा जाए तो इसमें कुछ भी गलत नहीं है। कोई ज़रूरी नहीं है कि आ, कोई व्यक्ति जो IAS services, administrative services compete करके आगे बढ़ता है उसी के पास ही सारा दिमाग हो, उसी के पास ही पॉलिसी का ज्ञान हो। बहुत सारे लोग जो अलग-अलग फील्ड में काम करते हैं उनकी एक्सपर्टीज का हमको फायदा उठाना चाहिए देश की उन्नति के लिए, और ये कोई कई सरकारें करती रही है।
अ, फायदा उठाना चाहिए, यूज में लेना चाहिए।
मैंने कहा सिक्सटीज से ये शुरू हुआ।
सत्रह में नीति आयोग ने three year action agenda sectorial group of secretaries on governance के लिए बनाया और उसने रेकमेंड किया कि ऐसे लोगों का इंडक्शन होना चाहिए।
हम्म।
जब ये नई सरकार आई, ये जब सरकार आई तो ये नई नीति कैसे बने, उसमें नए लोग कैसे आए, कैसे नया ब्लड इन्फ्यूज किया जाए, ये तमाम कोशिशें हुई थी। एक अच्छी कोशिश थी, एक अच्छी सोच थी।
हम्म।
उसके तहत समय समय पे एंट्रीज एंट्री हुई।
एंट्रीज होती। हम्म।
जो आखिरी जवाब मेरे ख्याल से डीओपीटी के मिनिस्टर जितेंद्र सिंह ने पार्लियामेंट में दिया है, संतावन शायद 57 उन्होंने बताया कि हमारे हमारी सरकार में इतने लोग lateralentry वाले लोग हैं।
लेटरल।
अब विवाद कहां से शुरू हुआ? जब अभी ये 45 नियुक्ति होनी है, वैकेंसीज निकली, जिसमें जॉइंट सेक्रेटरी, ये बड़े लेवल की पोस्ट है, उससे ऊपर सिर्फ एडिशनल सेक्रेटरी और सेक्रेटरी गवर्नमेंट ऑफ इंडिया होते हैं।
हम्म।
जॉइंट सेक्रेटरी एक बड़ी इंपॉर्टेंट पोजीशन है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया में, तो जॉइंट सेक्रेटरी की वैकेंसी निकली और डायरेक्टर और डेप्यूटी सेक्रेटरीज की वैकेंसी निकली। अब चूंकि वो वैकेंसी 45 है तो कायदे से उसमें आरक्षण की प्रक्रिया लागू होनी चाहिए थी।
हम्म। इंक्लूड होना।
अब सरकार कैसे घिर गई, तो पहले वो बताता हूं कि कैसे घिर गई। अब 29 नवंबर 2018
हम्म।
गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की एडिशनल सेक्रेटरी डीओपीटी में थी सुजाता चतुर्वेदी, उन्होंने यूपीएससी सेक्रेटरी राकेश गुप्ता को एक चिट्ठी लिखी और चिट्ठी में लिखा, the candidates to be considered from the state government, public sector, autonomous bodies, statutory bodies, universities would be taken on deputation including short term contract with lieu in the parent department.
जी। हम्म।
There are no instructions stipulating mandatory reservation for appointment on deputation. अब यहां सरकार फंस जाती है। डीओपीटी की एडिशनल सेक्रेटरी
हम्म।
यूपीएससी को चिट्ठी लिखती है कि ये जो वैकेंसीज आप निकालोगे उसमें रिजर्वेशन नहीं होगा, आप चाहो तो ओबीसी को, एससी को आगे लिखती है वो, आप वो भी आ सकते हैं।
हम्म। हम्म। लेकिन रिजर्वेशन नहीं।
अब ये जो मैंडेटेड है कॉन्स्टिट्यूशन में उसके खिलाफ है।
जी।
अब अब जब हाउस में आप बात करेंगे तो आप रिजर्वेशन की बात करेंगे, जब प्रधानमंत्री बात करते हैं आप जवाहरलाल नेहरू पे सवाल खड़े करेंगे कि उन्होंने रिजर्वेशन का विरोध किया, उनको वो दोयम दर्जे का सिटीजन मानते थे, उनको इस लायक नहीं समझते थे कि वो पॉलिसी मेकिंग में हिस्सा बने और इसीलिए वो नहीं लेते थे उनको।
हम्म। हम्म। जी।
तो हाउस में अगर आपका स्टैंड ये है और आपकी एडिशनल सेक्रेटरी डीओपीटी जो ये इस विभाग से संबंधित है वो लिखती है कि वो इन पदों पे आरक्षण की जो व्यवस्था है वो लागू नहीं होगी।
डीओ डीओपी। हम्म। इन पदों पे ना करें।
अब ये सरकार के लिए गले की हड्डी बन गई है। और दूसरा टाइमिंग है।
हम्म।
अभी उत्तर प्रदेश जिसकी चर्चा हमने डिटेल में की थी, उत्तर प्रदेश में उनहत्तर हजार शिक्षकों की भर्ती हुई।
हम्म।
कोर्ट ने यह कहा कि इसमें रिजर्वेशन की जो पॉलिसी है उसको ध्यान में नहीं रखा गया है, उसने रोक दिया, कहा नए सिरे से आप मेरिट लिस्ट निकालिए और अंडरलाइन यह कर दिया कि इसमें रिजर्वेशन की पॉलिसी।
जी।
और मैंने उस दिन भी दर्शकों को बताया था कि 3.86% रिजर्वेशन ओबीसी को मिला,
जी।
उनका आरक्षण कितना है 27%, 21% की जगह 16% reservation, 16.2% reservation SC को मिला।
हम्म। ऐसी गुरु जी।
तो अभी सरकार इससे निकल नहीं पा रही थी कि यह ठीकरा किस पे फोड़ा जाए, बाबुओं ने गड़बड़ी कर दी कि क्या कर दी, कैसे हो गया ये, जबकि रेड फ्लैग कर रहे थे उनके डिप्टी सीएम, वो बार-बार पूछ रहे थे, वो तो संविदा पे जो नौकरियां हुई हैं उनके बारे में भी जानकारी ले रहे थे एडिशनल चीफ सेक्रेटरी से कि ये बताया जाए कि इसमें रिजर्वेशन
तब तक हम्म। हम्म। कितनी कितने लोगों की हम्म।
कितना दिया गया है, कितने लोगों को लिया गया है रिजर्वेशन की पॉलिसी के तहत। उसके बाद भी ये नहीं हुआ, अंत में कोर्ट को स्ट्राइक डाउन करना पड़ा।
जी।
अभी ये विवाद खत्म नहीं हुआ था और इस विवाद पे ही akhilesh yadav, चूंकि उत्तर प्रदेश का मसला था, akhilesh yadav ने चढ़ाई कर दी, rahul gandhi पिक्चर में आ गए।
हम्म। जी।
फिर बात शुरू हुई आरक्षण से कि आरक्षण खत्म कर देंगे, फिर वो बात चली गई रिजर्वेशन, माफ कीजिएगा, संविधान पे, क्योंकि ये दोनों जुड़ते हैं कि संविधान ने हमको आरक्षण दिया है, जो आरक्षण छीनना चाहते हैं इसका मतलब वो संविधान आपसे छीनना चाहते हैं।
हम्म। संविधान आरक्षण दिया है। वो संविधान जी।
और पूरी जो, पूरा जो, आ, पूरी जो कवायद थी, पूरी जो कोशिश थी rahul gandhi की संविधान दिखाकर जो उन्होंने चुनाव के वक्त भाषण दिया, उसमें यही था कि इस संविधान के साथ ये छेड़छाड़ करना चाहते हैं।
आपको याद होगा चौबीसवीं माफ कीजिएगा, चौबीस में चुनाव के बाद जो नए मेंबर चुन के आए तो इंडिया ब्लॉक के जितने मेंबर थे उन्होंने संविधान की प्रति हाथ में लेकर पार्लियामेंट में शपथ लिया। तो वो सिंबॉलिक था कि हम संविधान की रक्षा करना चाहते हैं।
हम्म। जी।
तो वहां ये विवाद अभी उनको एक नया वेपन मिल गया था कि उत्तर प्रदेश में देखिए क्या हो रहा है, ये सरकार रिजर्वेशन खत्म कर देना चाहती है, दलितों का भी रिजर्वेशन छीना, दरअसल ये संविधान छीनना चाहते हैं उनसे।
हम्म।
और अभी ये चर्चा चली रही थी कि ये नई वैकेंसी का एक
लिस्ट आ गई।
एडवर्टाइज कर दिया गया जिसमें 45 ज्वाइंट सेक्रेटरी और डायरेक्टर लेवल के ऑफिसर्स अपॉइंट किए जाने हैं।
हम्म। जी।
और इसी बीच में एडिशनल सेक्रेटरी की जो चिट्ठी है सेक्रेटरी यूपीएससी को, वो भी सामने आ गई।
वो भी सामने।
तो एक नए सिरे से उनको मौका मिल गया कि हम यूं ही नहीं कह रहे हैं, हमने हमने पहले आपको चेताया था, उत्तर प्रदेश में हाईकोर्ट ने यह क्लियर कर दिया।
हम्म। हमारे पास सब
और उसके बाद देखिए, उसके बाद भी ये रुक नहीं रहे। अब ये देखिए टाइमिंग इंपॉर्टेंट हो जाती है कि कई बार आपकी आपके हाथ से चीजें निकल निकल निकलती चली जाती है।
निकलती चली जाती।
कोई गवर्नमेंट जो पॉलिटिकली इतनी साउंड दिखती है, जिसके क्राइसिस मैनेजर्स इतने अलर्ट रहते हैं, ये इस वक्त ये वैकेंसी निकालने की कोई जरूरत नहीं थी,
हम्म। नहीं थी। जी।
क्योंकि ये पेंडोरा बॉक्स खुल जाएगा, एक बार फिर से आपको एक्सपोज करेगा। तो अब सरकार की तरफ से ये कोशिश है कि वो यूपीए यूपीए के टाइम में क्या हुआ, कितने लोग रखे गए और यूपीए ने ही इसको शुरू किया था, इस तरह का lateralentry का जो ये था, बल्क में लोग उस समय ही आने लगे।
हम्म।
तो तमाम तरीके की फायर फाइटिंग की कोशिश हो रही है, लेकिन विपक्ष के पास एक सिंगल पॉइंट प्रोग्राम है कि आपका आरक्षण ये खत्म करना चाहते हैं और आरक्षण तो खत्म करेंगे मतलब संविधान के साथ छेड़छाड़ करेंगे।
खत जी।
तो इसमें आपने कहा खड़गे, rahul gandhi, akhilesh yadav, लालू यादव ने इसको नागपुरिया मॉडल कहा, मायावती ने इसको आड़े हाथों लिया।
हम्म। rahul gandhi, akhilesh yadav, मायावती ने भी हम्म हम्म।
तो ये तमाम जो बड़े नेता हैं, अगर वो, और 2 अक्टूबर से akhilesh yadav कह रहे हैं कि हम रैली करेंगे, प्रोटेस्ट करेंगे और पूरे प्रदेश में बताएंगे, ये तब होगा जब उत्तर प्रदेश में उपचुनाव है, 27 में वहां फिर से चुनाव है, और ये ऐसा इशू है जिसका इंपैक्ट पूरे देश में पड़ता है।
कि रैली करेंगे, प्रोटेस्ट करेंगे। जी। उपचुनाव। हम्म।
महाराष्ट्र में चुनाव होने वाले हैं, अच्छी खासी दलितों की संख्या है।
हम्म। जी।
तो ये करके सरकार ने मधुमक्खी के छत्ते में हाथ डाल दिया है या डल गया है, क्योंकि मैं ये मानने को तैयार नहीं हूं कि कोई सरकार जो अभी फायर फाइटिंग कर रही थी उत्तर प्रदेश के मसले पे कि हमें क्या करना चाहिए, उसी वक्त ये अफोर्ड कर सकती थी क्या नहीं, ये पहले से तय था, गलती से अभी आ गया और सब कुछ सामने आ गया तो विपक्ष को एक बैठे बिठाए मौका मिल गया।
जी। हम्म। तब हम्म। तो सर यहाँ पे एक कॉमन सा सवाल है कि मान लीजिए akhilesh yadav ने बोला कि अगर आप इसे वापस नहीं लोगे तो हम 2 अक्टूबर को प्रोटेस्ट करेंगे, सबको बोला है कि इस प्रोटेस्ट में हमारा साथ दीजिए। अब यहाँ पे यूपी में फंस गए हैं, सुप्रीम कोर्ट जा नहीं रहे, मीटिंग में ये फैसला हुआ कि सुप्रीम कोर्ट नहीं जाएंगे, हम नया लिस्ट तैयार करेंगे।
नहीं, सुप्रीम कोर्ट जाने का तो सवाल ही नहीं था।
हम्म।
सुप्रीम कोर्ट जाकर आप अपनी बात पे कायम रहते तो ये पॉलिटिकल फैसला नहीं होता।
हम्म, तो हाँ।
सुप्रीम कोर्ट जाना तो सुप्रीम कोर्ट जाना, सुप्रीम कोर्ट कोई जाएगा, अग्रीव्ड पार्टी में से कोई जाएगा, उसको कहां से मदद मिलेगी वो देखने वाली बात होगी।
हम्म। लेकिन
लेकिन कोर्ट, अगर सरकार सुप्रीम कोर्ट हायर कोर्ट में चली जाती तो इसका मतलब ये होता कि जो हमने किया है वो ठीक है, we stand by it, they can not afford it.
लेकिन अभी तो
ये पब्लिकली ये नहीं कह सकते कि हमने जो किया है वो ठीक किया है, मतलब रिजर्वेशन जो आपने खत्म किया है वो ठीक किया है, तब तो वो they, they'll be in a mess, वो नहीं, वो, वो सोच नहीं सकते, वो ऐसा कर नहीं सकते।
ठीक है। हम्म, हम्म। मतलब ये तो हो जाएगा ना कि मान लीजिए अभी ये खबरें तो चलने लगी ना कि ठीक है सुप्रीम कोर्ट नहीं जा रहे तो यूपी सरकार ने अपनी गलती मानी है और उसको रिवाइज कर रही है। अब ये जो यूपीएससी है, जो lateralentry है, अगर उसको देखे सर कि अगर akhilesh yadav ने ये ऐलान कर दिया और बोल रहे कि वो प्रोटेस्ट करेंगे, तो अगर सरकार इसे वापस लेती है तभी फंसेगी, वापस नहीं लेती है तो फंसी फंसी है। तो ऐसे में bjp क्या करेगी
नहीं, इसलिए तो मैंने कहा कि ये एक ऐसा मुद्दा सामने आ गया, एक ऐसा सब्जेक्ट, अ, मतलब जिस पे उनको बहुत ही, अ, एक्सरसाइज करना पड़ेगा कि इसकी, इसका, इसका, इसका डैमेज कंट्रोल क्या हो सकता है, क्योंकि ये परसेप्शन, क्योंकि ये परसेप्शन के लेवल पे है।
और कितना डैमेज दे सकती? हम्म।
45 सीटें अगर आप यूपीएससी में जॉइंट सेक्रेटरी और डायरेक्टर लेवल पे हैं तो कहा यह जाएगा कि जो इस लेवल पे ओबीसी आते, एससी आते, उनकी जगह किसी और को, अपने चहेते लोगों को रखा जाएगा।
किसी और को, राहुल,
इसलिए संघ लोक सेवा आयोग को उन्होंने राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ से उसकी तुलना कर दी rahulgandhi ने, कि उनके चहेते लोग आएंगे।
rahul gandhi जी जी।
और दरअसल जो जगह, और वो बार-बार कहते रहे, कहते रहे अभी हाल के दिनों में कितने सेक्रेटरी हैं, बजट जो बनाया उसमें कितने, अ, ओबीसी थे, कितने दलित थे।
हम्म। तो कितने ओबीसी थे,
अब वो इस लेवल पे चले गए हैं कि हर जगह वो ये फीलिंग को जगाने, जगाने की कोशिश कर रहे हैं।
टच, हाँ।
अब वो कितना सही है बजट के इसमें कि बजट के हलवा, अ, जो बन रहा है उसमें कितने शामिल हैं, ये एलओपी से एक्सपेक्टेड नहीं है।
जी।
आप एक लार्जर इशू पे उनकी, अ, उत्थान के लिए, अ, आवाज उठाएं वो ठीक है, लेकिन वो बजट के हलवा तक चले जा रहे हैं।
हम्म।
तो जब उसको वो इस तरीके से भुनाने की कोशिश कर रहे हैं इस इशू को, तो ये बैठे बिठाए जो उनको मुद्दा मिला है, अब 45 में से अगर आप 27% इसमें ओबीसी को चाहिए तो कितने, अगर, अगर आप पद, आ, मैं जोड़ रहा था कि 45 में से कितने भाई 27 परसेंट पैंतालीस में से निकाल लीजिए, एससी पंद्रह percent, ST seven point five percent और ईडब्ल्यूएस दस परसेंट।
जी। हम्म। seven five percent, दस परसेंट,
तो अगर आप 45 में से निकालना शुरू करें तो इसमें बहुत सारे लोग ऐसे होंगे जो ओबीसी से होने चाहिए, एससी से होने चाहिए, एसटी से होने चाहिए, इकोनॉमिकली वीकर सेक्शन से होने चाहिए, इन सब की हक मारी हुई।
हम्म सी एस टी से होने चाहिए जी।
और विपक्ष के पास यह होगा कि इन सब का हक कौन मारेगा? जो संघ के लोग होंगे, जो सरकार के लोग होंगे, वो मारेंगे।
सरकार
तो कैसे, कैसी पिक्चर पेंट करने की कोशिश होगी कि, कि जो हम कह रहे थे उसमें सच्चाई है।
की संविधान आरक्षण वही
और समय ऐसा है कि वो कहेंगे कि देखिए अभी, अभी उत्तर प्रदेश में शिक्षकों की भर्ती में इन्होंने किया और उसके बाद देखिए, उसके बाद तुरंत ये लेके आ गए।
सबूत है, हाँ।
मतलब ये, ये कोई छुप के नहीं कर रहे हैं, ये तो खुले में कर रहे हैं। तो ये सरकार को बैड लाइट में दिखाता है और विपक्ष को एक ऐसा मौका देता है।
तो
और इस देश में जबकि हर वक्त चुनाव है
हम्म इस साल है, अगले साल है,
और चुनाव से, चुनाव से हर चीज गाइडेड होती है। आपको कुछ राहत मिलनी है चुनाव के वक्त मिलनी है, पेट्रोल के दाम कम होंगे चुनाव के वक्त होंगे, आपको कोई महिलाओं को सम्मान मिलेगा चुनाव के वक्त मिलेगा।
हम्म स्कीम्स मिलेगी, हम्म
आज के दिन से झारखंड में शुरू हो गया
हम्म
महिलाओं को हजार रुपए महीना, अभी चुनाव है महाराष्ट्र में शुरू हो गया, मध्य प्रदेश में चुनाव था, लाडली बहना शुरू हो गया।
लाडली बहना शुरू।
तो इस देश में हमें हमेशा ही चुनाव होता है कोई ना कोई। और यह मुद्दा चूंकि एक पैन इंडिया को इंपैक्ट करता है, तो इसीलिए rahul gandhi, akhilesh yadav, लालू यादव, खड़गे जितने विपक्ष के बड़े नेता हैं वो इसको छोड़ने वाले नहीं हैं।
सर
इस मुद्दे पे सरकार घिरी है, अब इसको कैसे फायर फाइट करेगी ये बताना अभी मेरे लिए मुश्किल है।
सर ये हम जब डिस्कशन कर रहे थे 2024 चुनाव के रिजल्ट्स आने के बाद, तो आपने बताया कि जो akhilesh yadav और इंडिया गठबंधन ने जो चीज़ यूपी में की वो ये की कि वो उन लोगों तक इस बात को पहुंचाने में कामयाब रहे कि संविधान खतरे में, आरक्षण खतरे में है। तो ऐसा माना जाता है कि लोकसभा चुनाव से बहुत अलग होता है विधानसभा चुनाव। तो क्या जिन वोटर्स ने ये सोच के वोट करा था कि हाँ ठीक है हमारा संविधान खतरे में है, उनके लिए ये जो चीज़ें हो रही हैं यूपीएससी में lateralentry और यूपी शिक्षक भर्ती को लेके, तो उनको उन्होंने जो वोट किया था, जिस मुद्दे पे उन्होंने वोट किया था, वो और पुख्ता हो गए और ज़्यादा सटीक हो गए कि हाँ नहीं ये तो सही कह रहे थे।
मैं it's a shot in the arm for the opposition, ये तो मैं कह ही रहा हूं कि एक ऐसा मुद्दा जिसको पीडीए बनाने की कोशिश जो उन्होंने की, और मैं बार-बार कहता हूं कि वो सक्सेसफुल हुआ उत्तर प्रदेश में कि आपने bjp को दूसरे नंबर की पार्टी बना दिया, जो bjp करीब 70 सीटें अपने सहयोगियों के साथ जीत चुकी थी, उपचुनाव को मिला दे तो शायद ज्यादा, और 14 में तो 73, उसको आप 33 पे खींच कर ले आते हो bjp को, तो वो मुद्दा चला।
hmm हम्म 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 जी।
और ये महदूद नहीं है उत्तर प्रदेश तक। मैंने एग्जाम्पल दिया आपको, महाराष्ट्र में बहुत सारे दलित हैं, मध्य प्रदेश में चुनाव हो गए, छत्तीसगढ़ में चुनाव हो गए, वहां एससी एसटी बहुत हैं, झारखंड में एसटी बहुत हैं।
बिहार। हम्म। जी।
तो ये रिजर्वेशन का मुद्दा और संविधान का, कॉन्स्टिट्यूशन का मुद्दा, ये जुड़ता है, ये इंपैक्ट करता है, ये लोगों के दिमाग में घर करता है। और बड़े नेता, विपक्ष के नेता जो इसको एक तरीके से इसको इसको जो उनका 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 एक पोटेंशियल वोटर है उसके दिमाग में भरने में कामयाब हुए हैं, तो उनको तो एक नया, अभी तक तो वो प्रमाण के साथ नहीं कह रहे थे, मतलब पुराने पुरानी चीजें याद करा रहे थे कि भाई मोहन भागवत ने क्या कहा।
लेकिन अब तो प्रूफ, हाँ। हम्म। लेकिन अब तो लेटर है, प्रूफ आ गया।
अभी अभी ये उत्तर प्रदेश की बात करेंगे जो अभी अभी हुआ है, अभी ये lateralentry की बात करेंगे जो अभी अभी निकला है, तो वो प्रमाण के साथ ये बात करेंगे, फिर सरकार दिक्कत में होती है।
हम्म। जी।
तो ये एक ऐसा राजनीतिक तौर पे एक ऐसा हथियार मिला है विपक्ष को जिसे वो जाया नहीं देगी, ऐसा साफ-साफ समझ में आता है, दिखता है।
मतलब बेसिकली akhilesh yadav, मायावती, rahul gandhi, मल्लिकार्जुन खड़गे, तमाम विपक्ष के बड़े नेता, इंडिया गठबंधन के साथ साथ बाकी दल भी जो गठबंधन में शामिल नहीं है, विपक्ष में है, वो सब इस मुद्दे पे बोल रहे हैं। और जैसा कि सर ने बताया कि कैसे ये जो नोटिफिकेशन है, जो एडवर्टीजमेंट है, वो बाहर आया, जबकि bjp उत्तर प्रदेश में कुछ ऐसे ही मुद्दों से लड़ रही थी, उससे बाहर निकलने की कोशिश कर रही थी। देखते हैं bjp कैसे सरकार खुद को डिफेंड करती है और कैसे विपक्ष इस मुद्दे को भुनाने की कोशिश करता है। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही, धन्यवाद।